Hello friends, welcome to Take Easy Gyan. आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं class 6 geography का lesson 1। लेसन का नाम है the earth in the solar system. How wonderful it is to watch the sky after sunset. सूर्यास्त होने के बाद कितना अच्छा लगता है जब हम आसमान की तरफ देखते हैं। One would first notice one or two bright dot shining in the sky. Soon you would see the number increasing. You cannot count them anymore. प्रारंभ में हमें एक या दो ही आसमान में टिमटिमाते हुए तारे दिखते हैं। फिर जैसे जैसे अंधेरा बढ़ता जाता है तारों की संख्या बढ़ती जाती है और एक समय ऐसा आता है जब हम तारों को और गिन ही नहीं पाते। The whole sky is filled with tiny shining object. Some are bright, others dim. It seems as if the sky is studded with diamonds. पूरा जो आसमान होता है वह छोटे छोटे टिम टिमटिमाते तारों से भर जाता है। कुछ तारे टिमटिमाते हैं, कुछ तारे ज़्यादा टिमटिम नहीं करते। ऐसा लगता है कि आसमान हीरो से जड़ा हुआ हो। Okay, but if you look at them carefully you will notice that some of them do not twinkle as others. They simply glow without any flicker, just as the moon shines. अगर आप उन तारों को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता लगेगा कि कुछ तारे ऐसे हैं जो और तारों की तरह टिमटिम नहीं करे, वो नॉर्मल एक ही प्रकार से जलते रहते हैं, जैसे हमारा चंदा मामा जलता रहता है। मतलब एक ही प्रकार की वो रोशनी देता रहता है, वो टिमटिमाता नहीं है बाकी तारों की तरह। Along with these bright objects, you may also see the moon on most of the days. और उन तारों के साथ, मतलब उन उन चीज़ों के साथ आप आम दिनों में चंदा मामा को भी देखते हैं। It may however appear at different times in different shapes and at different positions. कभी कभी ऐसा भी होता है अलग अलग समय में जो चांद होता है हमें अलग अलग पोजीशंस में दिखता है आसमान में, और उसका साइज़ भी चेंज होता रहता है। You can see the full moon only once in a month. पूरे महीना महीने में हम पूर्णिमा एक बार ही देखते हैं जिस दिन पूरा चांद हमें दिखाई देता है। महीने में ऐसा ऐसी घटना एक ही बार होती है और इस घटना को पूर्णिमा बोलते हैं या फिर फुल मून बोलते हैं।
Full moon once in a month, और इसको बोलते हैं फुल मून या फिर पूर्णिमा। A fortnight later you can not see it all, और उसके पंद्रह दिन बाद आपको कुछ नहीं दिखता, यानी कि चाँद छोटा होते होते पूरा गायब हो जाता है। ऐसी, ऐसा टाइम जब हमें चाँद नहीं दिखता हो रात में तो उसको न्यू मून या फिर अमावस्या कहते हैं। You can not see it all, और इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को बोलते हैं न्यू मून नाइट और अमावस्या। तो यहाँ पे सीखने की बात क्या है, अगर आपको चाँद पूरा दिख रहा है तो वो फुल मून है या पूर्णिमा है, या अगर चाँद नहीं दिख रहा तो वो न्यू मून या फिर अमावस्या है। On this day you can watch the sky, night sky best provided it is clear night. और जिस दिन अमावस्या होती है उसी दिन आप रात को बहुत अच्छी तरह देख पाते हैं, मगर बशर्ते ये कि बादल ना हो, आसमान साफ हो। Do you wonder why can't we see the moon, all those bright tiny objects during the day? क्या आप कभी सोचते हो कि हमें चाँद और बाकी तारे दिन के समय क्यों नहीं दिखते? It is because the very bright light of sun does not allow us to see all these bright objects of the night sky. ऐसा इसलिए होता है क्योंकि जो सूरज की तेज़ रोशनी है वो हमें इतनी ज़्यादा रोशनी दे देती है कि हम रात में चमकने वाली चीज़ों को जैसा वो चमकता हुआ रात को दिखाई देती हैं वो दिन में नहीं दिखाई देती। The sun, the moon and all those objects shining in the night sky are called celestial bodies. आसमान में जितनी भी चमकने वाली चीज़ें हमें दिखाई देती हैं उनको सेलेस्टियल बॉडीज़ कहते हैं, जैसे कि सन, मून और स्टार्स। ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट है, पेपर में आपसे डायरेक्ट पूछ लेगा what are celestial bodies, तो आपको आंसर क्या देना है, the sun, the moon and all those objects shining in the night sky are called celestial bodies. Okay, some celestial bodies are very big and hot. कुछ सेलेस्टियल बॉडीज़ बहुत बड़ी और गर्म होती हैं। They are made up of gases, और वो गैसों से मिलकर बनी हुई होती हैं। They have their own heat and light, उनकी अपनी ऊर्जा और रोशनी होती है, which they emit in large amount, और वो उसको छोड़ती रहती हैं भारी मात्रा में। The celestial bodies are called stars, the sun is a star. और ऐसी बड़ी बड़ी सेलेस्टियल बॉडी जो अपनी हीट खुद ही रखती हैं और बहुत ज़्यादा मात्रा में एनर्जी छोड़ती हैं, उनको तारा कहते हैं, और सूर्य भी एक तारा होता है। यहाँ पे क्या पॉइंट है मेन, कि जो हमारा सन है वो भी एक तारा है। Countless twinkling stars in the night sky are similar to sun. आसमान में ऐसे हज़ारों तारे हैं जो अपने को रात को दिखाई देते हैं और वो सूरज की प्रकार ही गर्म है और उन्हीं की भांति कार्य करते हैं। But we do not feel their heat or light as they look so tiny because they are very very far from us. मगर हमें उन तारों की रोशनी और गर्मी इसलिए पता नहीं चल पाती क्योंकि वो हमसे बहुत ज़्यादा दूर हैं। वो इतना दूर हैं कि बस वो हमें एक बिंदी की तरह ही दिखाई देते हैं। ओके, आगे पढ़ते हैं। You must have notice that all objects look smaller when seen from distance. आप लोगों ने यह देखा होगा होगा कि यदि हम किसी चीज़ को दूर से देखते हैं तो वो हमें छोटी दिखाई देती है। How small an aeroplane look when it is flying at a great height. आपने देखा ही होगा कि हमें आसमान में उड़ता हुआ एरोप्लेन बहुत ही छोटा लगता है। क्यों? क्योंकि वो हमसे बहुत ही ऊंचाई पर उड़ रहा होता है, इसलिए वो हमें छोटा दिखाई देता है। While watching the night sky, you may notice various pattern formed by different group of stars. These are called constellations. जब भी आप लोगों ने रात को आसमान की ओर देखा होगा तो आपको आसमान में कई प्रकार के डिज़ाइन बने हुए दिखाई दिए होंगे तारों से। वो जो डिफरेंट डिफरेंट जो डिज़ाइन आपको लगते हैं, पैटर्न्स दिखाई देते हैं, उन उन पैटर्न्स को बोलते हैं कॉन्स्टिलेशन। जैसे कि अभी अभी आपको ये इमेज में भी दिख रहा होगा, एक बार थोड़ा सा आपको छोटा करके दिखाते हैं। ये देखिए, ये एक चम्मच तरह, चम्मच की जैसा आपको कुछ दिख रहा होगा फ्रेंड्स, है ना। ये चम्मच है वो सात तारों से मिलकर बना है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, है ना। और इसी ग्रुप को, इस तारे के कॉन्स्टलेशन को बोलते हैं उर्सा मेजर। आगे लिखा हुआ है, ठीक है फ्रेंड्स। उर्सा मेजर और Big Bear is one such constellation. One of the most easily recognizable constellation is Saptarishi. It is a group of seven stars that forms a part of Ursa Major constellation. और इसी उर्सा मेजर को का दूसरा नाम क्या है? सप्तऋषि। हिंदी में इसको सप्तऋषि बोलते हैं और इंग्लिश में इसको उर्सा मेजर बोलते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और इस पैटर्न को क्या बोलते हैं? ये जो पैटर्न है ये है कॉन्स्टिलेशन। आपने ऐसा भी देखा होगा आसमान में ऐसा भी होता है, इस प्रकार का भी एक है, एक कॉन्स्टलेशन इस प्रकार का भी बनता है। आसमान में बहुत तरह के पैटर्न्स हैं और इन पैटर्न्स को बोलते हैं कॉन्स्टलेशंस। इनके अपने अपने नाम हैं। आगे आने में वाले ही क्लासेस में आप लोग देखेंगे कि इन कॉन्स्टलेशंस के नाम क्या है, कितने कॉन्स्टलेशंस ह्यूमंस ने जज कर रखे हैं, पहचान रखे हैं, आगे हम पढ़ेंगे। In ancient times people used to determine direction during the night with the help of stars. पुराने ज़माने में, पुरातन काल में जो लोग थे वो तारों को देख के डायरेक्शन का ध्यान रखते थे या पता लगाते थे। कैसे? वो केवल उर्सा मेजर से एक इमेजिनरी लाइन मतलब देखते थे उसकी तरफ और उनको दूर एक टिमटिमाता तारा दिखता था जिसको बोलते थे हम पोल स्टार। इसको नॉर्थ स्टार भी कहते हैं। ये सबसे पहले देखने वाला तारा होता है। जब सूरज डूबता है सबसे पहले अपने को यही तारे दिखता है और हम अगर हम इसी तारे के और बढ़ते रहेंगे तो हम नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ ही मूव करते रहेंगे। यही एक ऐसा तारा होता है जो कभी भी वो बिल्कुल हमें ऐसा माना गया कि वो बिल्कुल सेंटर पे है। वो सारे तारे अपना पोजीशन चेंज कर सकते हैं मगर ये तारा हमेशा एक ही पोजीशन पे रहता है। तो हम अगर इसी के साथ चलते रहेंगे तो हम नॉर्थ डायरेक्शन की तरफ मूव करते रहेंगे। और इसी लॉजिक को मानते थे पुराने ज़माने के लोग डायरेक्शन को पता लगाने के लिए। एक बार थोड़ा सा साफ कर देते हैं। तो ये वाला फ्रेंड स्टार कौन सा है? Pole star. इससे कौन से डायरेक्शन का पता लगाया जा सकता है? नॉर्थ, नॉर्थ डायरेक्शन का। जैसे कि मैंने बताया कि वो एक ही डायरेक्शन में रहता है, तो आगे लिखा भी हुआ है it always remains in the same position in the sky. We can locate the position of pole star with the help of Saptarishi. हम इस पोल स्टार का पता इस सप्तऋषि से लगा सकते हैं। अगर हम इस सप्तऋषि के आखिरी के दो तारों से एक सीधी रेखा बनाएं तो वह रेखा सीधा पोल स्टार से जाके मिलती है। Some celestial body do not have their own heat and light, they are lit by light of stars. Such bodies are called planets. कुछ ऐसी आसमान में कुछ ऐसी बॉडीज़ होती हैं जिनका अपना हीट और लाइट का कोई सोर्स नहीं होता दूसरे तारों की तरह, और उन सेलेस्टियल बॉडीज़ को हम बोलते हैं प्लैनेट्स। तो अगला पॉइंट क्या आ जाएगा?
और यहाँ से क्वेश्चन क्या बन सकता है? What are planet planet? तो आंसर क्या होना चाहिए? आंसर होना चाहिए planets are those celestial bodies which do not have their own heat and light. Planet ऐसे ऑब्जेक्ट्स होते हैं जिनका अपना कोई हीट और लाइट का सोर्स नहीं होता। The word planet comes from Greek Greek word planetia which means wanderers. ये जो शब्द प्लैनेट है वो एक ग्रीक वर्ड प्लैनेटिया से आया है जिसका मतलब होता है घुमक्कड़, घूमने वाला। The earth on which we live is a planet. धरती जिसमें हम रहते हैं वो भी एक प्लैनेट है। इसका मतलब क्या हुआ कि धरती का अपना खुद का कोई हीट का और लाइट का सोर्स नहीं है, वो दोनों के लिए किसी बाह्य चीज़ पे डिपेंडेंट है, यानी कि किसी और सेलेस्टियल बॉडी पे डिपेंडेंट है, जैसे कि सूरज। अगर सूरज नहीं होता तो धरती ना ही गर्म होती ना ही उसमें रोशनी आ पाती। Okay, it gets all its heat and light from sun. जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, धरती को रोशनी और हीट सन से मिलती है, which is our nearest star. जो सूरज एक धरती का सबसे नियरेस्ट स्टार है, है ना, our nearest star कौन? Sun. If you look at the earth from a great distance, say the moon, it will appear to be shining just like a moon. अगर हमने धरती को बहुत ऊपर से जाके देखा तो हमें धरती भी एक चमकते हुए चीज़ की तरह लगेगी, जैसे अपने को सूरज दिखाई देता है। आगे कहा गया है, the moon that we see in the sky is a satellite. It is a companion of our earth and move round it. ये जो चाँद है जो हमें आसमान में दिखाई देता है वो एक सैटेलाइट है और ये धरती के इर्द गिर्द घूमता रहता है। यानी कि जो हमारी धरती है और ये सूरज और ये चंदा मामा है। चंदा मामा क्या करता है? धरती के इर्द गिर्द चक्कर काटता रहता है, ठीक है। क्योंकि ये धरती के इर्द गिर्द चक्कर काटता रहता है इसीलिए इसको हम बोलते हैं satellite. Like our earth there are seven other planets that get heat and light from sun. Some of them have their moons too. जैसा कि एक आ, हमारी धरती है उसी तरह से सात और ऐसे प्लैनेट हैं जिनको हीट और लाइट सूरज से मिलती है, और कुछ ऐसे भी प्लैनेट्स हैं जिनके अपने मून्स भी हैं। जैसे हमारा एक मून है उसी तरह और भी ऐसे प्लैनेट्स हैं आसमान में जिनके अपने अलग मून हैं।
अगला टॉपिक है the solar system. The sun, eight planets, satellites and some other celestial bodies known as asteroid and meteoroids form the solar system. We often call it a solar family, with the sun as its head. हमारा जो सूर्य है, सूर्य के अलावा आठ प्लैनेट हैं, सैटेलाइट है, कुछ एस्टेरॉयड और मीटरॉइड्स हैं, ये सब मिलकर Solar System बनाते हैं और इन Solar System का हेड होता है सूरज। अगर आप इस डायग्राम को ध्यान से देखें, थोड़ा छोटा करके देखते हैं, तो इस डायग्राम में सेंटर में सन है, सेंटर में है सन। अब जैसे जैसे हम दूर जाते रहेंगे और बीच में प्लैनेट आते रहेंगे। पहले आएगा मरकरी, फिर आएगा वीनस, फिर आएगा अर्थ, फिर आएगा मार्स, फिर आएगा जुपिटर, फिर आएगा Saturn, Uranus, Neptune. Solar System के सेंटर पे होता है सन। सन थोड़ा सा बनने में अच्छा नहीं बना है, मगर समझने के लिए ठीक ही है। Solar System के बीचों बीच है सन। अब जैसे जैसे हम सेंटर से बाहर की तरफ निकलते रहेंगे, हमें अलग-अलग डिस्टेंस पे अलग-अलग प्लैनेट्स मिलेंगे। जैसे सूर्य के सबसे पास है मरकरी, फिर उस, उसके बाद है वीनस, फिर है अर्थ, फिर है मार्स, फिर है जुपिटर, फिर है सैटर्न, फिर है यूरेनस, फिर है नेपच्यून। इसको याद करने का क्या तरीका है? एक सीक्वेंस है, my educated mother mother just serve us nuts. अब मैंने ये जो लाइन लिखी है इसमें जितने भी हमारे पास वर्ड्स हैं उनका जो पहला लेटर है वो एक प्लैनेट को शो कर रहा है। जैसे एक बार हम मार्क कर लेते हैं पहले पहले लेटर्स को। जैसे माई में सबसे पहला लेटर है एम, तो एम से हो गया मरकरी। एजुकेटेड में पहला लेटर है ई, तो ई, ओ सॉरी एक वर्ड रह गया बीच में, वेरी। माई के बाद वेरी आएगा। वेरी का पहला लेटर है वी, तो वी से हो गया वीनस। एजुकेटेड का पहला लेटर है ई, तो उससे हो गया अर्थ। मदर का पहला लेटर है एम, तो उससे हो गया मार्स। जस्ट का पहला लेटर है जे, तो इससे हो गया जुपिटर। सर्व का पहला लेटर है एस, तो उससे हो गया सैटर्न। फिर एस से यूरेनस और एन से नेपच्यून। और इस पेज में आपको डिस्टेंस गिवन है कि सूरज से वो कितने दूर हैं। अभी आपको इमेज को जूम करके दिखाते हैं। अब ये जो अपने को डिस्टेंस गिवन है ये मिलियन में गिवन है। अब जैसे मरकरी के आगे लिखा हुआ है 58 है ना, 58 लिखा हुआ है, तो ये 58 किलोमीटर नहीं है, ये मिलियन किलोमीटर है। तो यानी कि सन से मरकरी कितना दूर है, 58 मिलियन किलोमीटर दूर। उसके बाद मार्स लिखा हुआ है, मार्स है 228 मिलियन किलोमीटर दूर। वीनस के आगे 108 लिखा हुआ है, तो वो है 108 मिलियन किलोमीटर दूर। अर्थ 150 दे रखा है। फिर बाद में अगर हम ध्यान से देखें तो हमें दिख रहा है मार्स और जुपिटर के बीच में, मार्स और जुपिटर के बीच में एक पत्थरों का एक बेल्ट टाइप का बना हुआ है, इसको बोलते हैं एस्टेरॉयड बेल्ट। एस्टेरॉयड एस्टेरॉयड क्या होता है अभी हम थोड़ी देर में पढ़ने वाले हैं, ये अब मैं आपको तब क्लैरिफाई करूँगा। ओके, इस आगे चलने से पहले एक चीज़ और हमें ध्यान रखनी है कि ये जो सभी प्लैनेट्स हैं ना, ये सभी प्लैनेट जो हैं वो सूरज का एक चक्कर लगा रहे हैं। जैसे कि सपोज़ हम अर्थ का एग्जांपल लेते हैं, अर्थ अर्थ को सूरज का एक चक्कर लगाने में, उसके आसपास घूमने में तीन सौ पैंसठ डेज़ लगते हैं। यहाँ पे लिखा भी हुआ है तीन सौ पैंसठ डेज़ का मतलब क्या है, अगर ये बीच में ये सूरज है और ये धरती घूम रही है तो धरती इसके इर्द गिर्द ऐसे घूम घूम तो घूमते घूमते एक चक्कर लगाने में तीन सौ पैंसठ दिन लगाती है। उसी तरह जो हमारा मरकरी है, मरकरी को सूरज का एक चक्कर लगाने में 88 डेज़ लगते हैं और वीनस को वही कार्य करने में 255 दिन लगते हैं और मार्स को 687 डेज़ लगते हैं। यहाँ पे एक और चीज़ जानने योग्य है, जिसकी हमारी धरती है, हमारी धरती घूमती कैसे है? वो अपनी, वो खुद भी घूम रही है, गोल गोल चक्कर लगा रही है और ऐसा ही वो गोल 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 चक्कर लगाते लगाते सूर्य के इर्द गिर्द भी घूम रही है। मैं आपको समझाता हूँ मैं क्या बताना चाह रहा हूँ आपको। थोड़ा सा पिक्चर को छोटा कर देते हैं। सपोज़ ये सूरज है और हमारी धरती ऐसे घूम रही है और ये ऐसे घूमते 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 सूरज के इर्द गिर्द चक्कर लगा रही है। ऐसा नहीं है कि धरती रुक धरती रुकी हुई है और ऐसे चक्कर लगा रही है, ऐसा नहीं है। धरती अपने एक्सिस में भी घूम रही है और अपने एक्सिस में घूमते घूमते सूरज के चक्कर लगा रही है। तो धरती को अपने एक्सिस में एक चक्कर लगाना समय लगता है चौबीस घंटे, ट्वेंटी फोर आवर्स, जो कि एक दिन के बराबर होता है। उसी तरह जो हमारा मरकरी है उसको अपने एक्सिस में एक चक्कर लगाने में लगते हैं फिफ्टी नाइन डेज, इस यहाँ पे लिखा हुआ है। उसी तरह वीनस को लगते हैं टू फोर्टी थ्री डेज। धरती को तो एक दिन लगता ही आपको मालूम ही है। आ, मार्स को भी एक ही दिन लगता है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला टॉपिक है the sun. The sun is in the centre of solar system. जो सन है वो Solar System के बिल्कुल सेंटर में प्रेजेंट है। It is a huge and made up of extremely hot gases. ये बहुत बड़ा है और बहुत ही ज़्यादा गर्म गैसों से मिलकर बना है। It provides the pulling force that bind the solar system. और यही वो एनर्जी प्रोवाइड करता है जो सोलर, Solar System को बांध के रखने में काम में आता है। The sun is the ultimate source of heat and light for the solar system. सूरज ही वो एक ऐसा स्रोत है जो हमारे Solar System की हीट और लाइट के लिए ज़िम्मेदार है। अगर सूर्य नहीं होता तो हमारे Solar System में हीट और रोशनी नहीं होती। But that tremendous heat is not felt so much by us because despite being our nearest star it is far away from us.
The sun is about 150 million kilometre away from us. सूर्य इतना गर्म है मगर फिर भी हमें उसकी गर्मी ज़्यादा फील नहीं होती क्योंकि वो हमसे डेढ़ सौ मिलियन किलोमीटर दूर होता है। एक मिलियन का मतलब होता है दस लाख, तो वो हमसे वो हमसे डेढ़ सौ मिलियन दूर है, यानी कि वन फिफ्टी की मल्टीप्लाई आपको करनी है दस लाख से, तो जितना आंसर आएगा उतनी दूर है हमसे सूरज। इस दूरी की वजह से हमें सूर्य की एक्चुअल गर्मी और उसकी रोशनी पता नहीं चल पाती। देखिए वो हमसे इतना दूर, इतनी ज़्यादा दूर है, फिर भी हमें इतनी गर्मी लग रही है। आजकल गर्मी कुछ ज़्यादा बढ़ गई है, यदि अगर वो हमारे पास होता तो हमारा क्या हाल होता, अब ये सोचिए। अगला टॉपिक है planets. There are eight planets in our solar system. हमारे प्लैनेट में आठ सोलर, हमारे Solar System में आठ प्लैनेट्स हैं। In order their distance from sun they are क्रमबद्ध हमें अगली लाइन में बता रखा है, Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune. मैंने अभी आपको लॉजिक बताया था, इसको याद कैसे रखना है, उन्होंने यहाँ पे वही लिखा हुआ है। और ये सभी के सभी आठ प्लैनेट जो हैं वो एक फिक्स पाथ में सूरज के इर्द गिर्द घूमते हैं और इस पाथ को ऑर्बिट बोलते हैं। जैसे ये सन था और धरती इसके आसपास चक्कर लगा रही है, ये जिस प्रकार से चक्कर लगा रही है ना, इस प्रकार को बोलते हैं ऑर्बिट। जैसे सपोज अगर वो चक्कर ऐसे लगाती, जैसे ये हमारा सन है और ये हमारा अर्थ, तो ये क्या हो जाता उसका ऑर्बिट। अलग-अलग जो हमारे प्लैनेट्स हैं उनका ऑर्बिट अलग-अलग हो सकता है, मतलब होता है। Till recently August 2006 Pluto was also considered a planet. हाल फिलहाल 2000 अगस्त 2006 तक प्लूटो को भी एक प्लैनेट माना जाता था, जो सबसे आखिरी प्लैनेट था। जैसा अभी हमने देखा सबसे आखिरी प्लैनेट हमने अभी क्या पढ़ा, नेपच्यून। इसके बाद भी एक और प्लैनेट हुआ करता जिसका नाम था प्लूटो। मगर एक मीटिंग हुई थी इंटरनेशनल एस्ट्रोनॉमिकल यूनियन की, उन्होंने प्लूटो को प्लूटो से प्लैनेट होने का दर्जा ले लिया। ओके, फिर बाद में इसको डॉर्फ प्लैनेट मान लिया गया। इसके मतलब इसके बाद भी कुछ ऐसे प्लैनेट्स हैं जो डॉर्फ प्लैनेट्स हैं, जैसे सीरीज 2003 यूबी 313।
The earth. The earth is the third nearest planet to sun. जो अर्थ है वो सूर्य के पास का तीसरे नंबर का ग्रह है, यानी कि सन के बाद तीसरे नंबर पे अर्थ आता है। तो सन के और अर्थ के बीच में कौन कौन से हैं? मर्क्यूरी और वीनस, फिर अर्थ का नंबर है, तो अर्थ तीसरा हो गया ना। तो यहाँ पे यही गिवन है, third nearest planet to the sun. In size it is the fifth largest planet. और आकार के हिसाब से जो हमारा प्लैनेट अर्थ है वो पांचवा सबसे बड़ा ग्रह है। ठीक है। It is slightly flattened at the poles, that is why it's describe as a geoid. Geoid means an earth like shape. जो हमारी धरती है वो पोल्स के पास से थोड़ी सी चपटी है, वो एक्चुअल में पूरी गोल नहीं है। जैसे हम ये गोल बना रहे हैं, ये गोल नहीं है, ये एक्चुअल में थोड़ी चपटी है, पोल्स की तरफ थोड़ी सी चपटी है, और इसी शेप को बोलते हैं। ये एक्चुअल में एलिप्स बन गया, मगर एलिप्स नहीं है, हल्का सा थोड़ा सा और बड़ा होता है। अब देखिए यहाँ पे ये दोनों साइड से थोड़ा सा चपटा है, इस शेप को बोलते हैं जियोइड। जियोइड का मतलब होता है अर्थ की तरह, earth like. Conditions favourable to support life are probably found only on earth. ऐसी कंडीशन जिन पे, जिन में जीवन होना पॉसिबल है, केवल धरती पर ही पाया गया है। The earth is neither too hot nor too cold. जो हमारी धरती है वो ना ही ज़्यादा गर्म है ना ही ज़्यादा ठंडी है। It has water and air which are very essential for our survival. धरती पर ही पानी और हवा मौजूद हैं जो हमारे जीवन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। The air has life supporting gases like oxygen. Because of these reasons the earth is a unique planet in the solar system. जो हवा होती है, हवा में एक जीवनदायिनी गैस है जिसका नाम है ऑक्सीजन, और इन्हीं कारणों की वजह से धरती एक यूनिक प्लैनेट बनती है Solar System में। तो यहाँ पे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि why earth is a unique planet, तब आपका आंसर क्या होना चाहिए? Because of presence of life supporting gas like oxygen and the weather is neither too hot nor too cold, so we can call earth as a unique planet. Unique planet होने का कारण क्या क्या है? एक तो गैस लाइक ऑक्सीजन, Water, air, neither too hot nor too cold. ये सारे पॉइंट्स हैं जो जिनकी वजह से अर्थ को हम यूनिक प्लैनेट बोलते हैं। From the outer space the earth appears blue because its two third surface is covered by water. It is therefore called blue planet. अगर हम आउटर स्पेस से धरती को देखें तो धरती अपने को नीली कलर की दिखाई देती है, और ऐसा इसलिए है क्योंकि दो तिहाई हिस्सा जो धरती का है उसके आस उसमें पानी भरा हुआ है। अगर पानी नहीं होता तो अपने को ब्लू भी नहीं दिखाई देता, इसीलिए हम धरती को ब्लू प्लैनेट भी कहते हैं। अगर पूछा जाए कि why earth is called blue planet, तो हमारा आंसर क्या होना चाहिए? The earth appears blue because two third surface is covered by water, that's why it is called blue planet. आगे देखते हैं the moon. Our earth has only one satellite, that is the moon. जो हमारी धरती है उसका एक ही सैटेलाइट है जो कि मून है, चंदा मामा। Its diameter is only one quarter that of earth. जो उसका डायमीटर है वो धरती से केवल एक तिहाई है, one third that of earth diameter. It appears so big because it is nearer to our planet than other celestial bodies. और ये हमें बड़ा इसलिए दिखता है क्योंकि वो दूसरे सेलेस्टियल बॉडीज़ के, आ, के मुकाबले ज़्यादा पास में है। अब यहाँ पे एक वर्ड, वर्ड यूज़ किया गया है डायमीटर। अगर हम डायमीटर देख लेते हैं, डायमीटर क्या होता है? डायमीटर का मतलब होता है, सपोज़ ये एक सर्कल बनाया है हमने, सर्कल के एक कोने से दूसरे कोने की जो डिस्टेंस है उसको हम बोलते हैं डायमीटर। ठीक है, ये है डायमीटर। अब अगली लाइन में अपने को, अ, सूरज, सॉरी, धरती से चाँद की डिस्टेंस बताए रखी है, वो कितनी है? Three lakh eighty four thousand four hundred kilometres. Now you can compare the distance of earth from the sun that from the moon. अब आप ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि सूर्य के मुकाबले चाँद धरती से कितना पास में है या चाँद सूरज कितना दूर है। अभी हमने थोड़ी देर पहले पढ़ा था सूर्य की जो डिस्टेंस है वो धरती से 150 मिलियन किलोमीटर है, और रही बात चाँद की, वो केवल तीन लाख चौरासी हज़ार चार सौ किलोमीटर है, three lakh eighty four thousand four hundred kilometres है। The moon move around the earth in about twenty seven days. जो सूर्य है वो धरती के इर्द गिर्द सत्ताईस दिन में एक चक्कर लगा लेती है। It take exactly the same time to complete one spin.
As a result only one side of the moon is visible to us. और वो इतना ही समय लगाती है एक चक्कर लगाने में भी अपना खुद का, तो इसलिए हमें सूरज का हमेशा एक ही साइड दिखाई देता है। The moon does not have condition favourable for life. जो हमारा चंद्रमा है, चंद्रमा में जीवन जीने लायक कंडीशन नहीं है, जैसे कि हवा नहीं है उधर, ऑक्सीजन नहीं है, हवा तो है ऑक्सीजन नहीं है वहाँ पे, उसमें पहाड़ हैं, गड्ढे हैं, जो कि नॉर्मल लाइफ के लिए सूटेबल नहीं है, इसलिए वहाँ पे जीवन नहीं है अभी। अब साइड में एक दो फैक्ट्स दिए हुए हैं, मैं आपको वो बता देता हूँ जो कि इम्पोर्टेंट है। जैसे कि एक यहाँ लिखा है, do you know light travels at a speed of about तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड, यानी कि जो रोशनी है, रोशनी एक सेकंड में तीन लाख किलोमीटर ट्रेवल कर सकती है, उसकी स्पीड दे रखी है। और इतनी स्पीड के बावजूद भी सूरज से धरती पर रोशनी आने में समय लगता है आठ मिनट। ये देखिए, एक्चुअल में पाँच सौ दस सेकंड लगते हैं, ये प्रिसाइसली बता रखा है, लगभग में बता रखा है आठ मिनट, मगर एक्चुअल में पाँच सौ दस सेकंड लगते हैं। जो अगला फैक्ट है वो भी देख लेते हैं। अगला फैक्ट दे रखा है, नील आर्मस्ट्रॉन्ग वह पहला व्यक्ति था जिसने मून की सतह पर कदम रखा था। कब? बीस जुलाई 1969 को। आगे भी एक दो पॉइंट्स बता रखे वो भी देख लेते हैं। A satellite is celestial body that move around the planet in the same way as the planet move around the sun. Satellite जो है वो एक सेलेस्टियल बॉडी है जो कि किसी प्लैनेट के इर्द गिर्द चक्कर लगाती है, जैसा प्लैनेट जो है सन के इर्द गिर्द चक्कर लगाता है, यानी कि जो चंद्रमा है, चंद्रमा धरती के इर्द गिर्द चक्कर लगाता है। किस तरह? जिस तरह धरती चंद्रमा के इर्द गिर्द चक्कर लगाती है। A human made satellite is artificial satellite. अगर आदमियों ने कोई सैटेलाइट बनाया है तो उसको आर्टिफिशियल सैटेलाइट बोलते हैं। जैसे कि सैटेलाइट हमें आसमान से वो फ़ोटोज़ भेजता है मौसम की जानकारी देने के लिए, वो कैसा सैटेलाइट है? वो एक मैन मेड सैटेलाइट है, आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, है ना। और इन सैटेलाइट्स को अलग-अलग तरह के रॉकेट्स से भेजा जाता है। और जैसे कि कुछ रॉकेट्स का नाम दिया हुआ है, जैसे INSAT, I R S और एडुसैट एक्सेट्रा।
अगला टॉपिक है asteroids. Apart from the stars, planets and satellites, there are numerous tiny bodies which also move around the sun. These bodies are called asteroids. तारे, ग्रह और सैटेलाइट्स के अलावा आसमान में और भी कई सारी छोटी-छोटी बॉडीज़ हैं जो सन के इर्द गिर्द घूमती रहती हैं, जिनको हम एस्टेरॉइड्स बोलते हैं। They are found between Mars and Jupiter. अभी जब हमने थोड़ी देर पहले देखा था, हमने देखा था जब हम, अ, प्लैनेट्स का फोटो देख रहे तो मार्स और जुपिटर के बीच में कुछ पत्थर, पत्थर से बने हुए थे बहुत सारे। उन पत्थर, वो जो पत्थर थे जो पूरा एक सर्कल बना हुआ था, वो कहलाते हैं asteroids. Scientist are of view that asteroids are part of planet which exploded many years back. वैज्ञानिकों का यह मानना है कि जो एस्टेरॉइड्स हैं ये किसी, अ, बड़े प्लैनेट का हिस्सा रहे होंगे जो कि बहुत पहले ब-, प-, जिस प्लैनेट का विस्फोट हो गया होगा और वो अभी एकत्रित नहीं हो पाए हैं, तो इसलिए वो एक डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं या दो प्लैनेट्स के बीच में है। Meteoroids. The small pieces of rocks which move around the sun are called meteoroids. Asteroid तो दो प्लैनेट्स के बीच में थे, मीटियोरॉइड्स क्या है? मीटियोरॉइड जो है वो सन के इर्द गिर्द मूव करते हैं। Sometime these asteroids come near to earth and tend to drop upon it. कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो मीटियोरॉइड्स हैं वो धरती के बहुत पास आ जाते हैं और कभी-कभी वो धरती पे गिर भी जाते हैं। During this process due to friction which the air get, uh, with the air they get heated and burn. कब, और कभी-कभी जब वो धरती के वातावरण में घुसते हैं ना, तो वो एयर से फ्रिक्शन करके, घर्षण के वजह से वो गर्म हो जाते हैं और जलने लग जाते हैं। It causes a flash of light. Sometime a meteor without being completely burnt falls on the earth and create a hollow. कई बार ऐसा होता है कि जब कोई मीटियोरॉइड धरती की तरफ आता है तो घर्षण की वजह से वो पूरी तरह से जल नहीं जाता और उसका कुछ हिस्सा धरती पे गिर जाता है और वहाँ पे वो गड्ढा बना देता है या फिर काफ़ी नुकसान पहुँचाता है धरती की सतह पर, धरती के सरफेस पर। Do you see a whitish broadband like a white glowing path across the sky on clear starry night? कभी-कभी आपने रात को देखा होगा कि आसमान में कुछ रोशनी का, रोशनी की लाइन भागती हुई जाती है, flashy. It is a cluster of millions. अच्छा, खाली ये क्वेश्चन पूछा गया, बताया नहीं गया इसके बाद। इसी जी, ये जो मीटरॉइड था जो धरती में आ रहा था, इसी को हम बोलते हैं शूटिंग स्टार। यहाँ पे गिवन नहीं है, मैं वही देख रहा था कि गिवन है कि नहीं। इसको बोलते हैं शूटिंग स्टार, शूटिंग स्टार।
It is a cluster of million of stars. This band is a Milky Way galaxy. Okay, ये जो आपको दिख रहा है ये ये हमारी गैलेक्सी है और इसमें लाखों करोड़ों हजारों तारे हैं और इसको बोला गया है Milky Way. Our solar system is a part of this galaxy. जो हमारा सोलर सिस्टम है, सौरमंडल है, वो इसी मिल्की वे का हिस्सा है। In ancient India it was imagine to be a river of light flowing in the sky. बहुत पहले भारत में यह माना जाता था कि आकाशगंगा जो है वो एक रोशनी की रिवर है आसमान में। Thus it was named as Akashganga, इसीलिए इसको नाम दिया गया Akashganga. A galaxy is a huge system of billions of stars and clouds of dust and gases. ये जो गैलेक्सी होती है वो लाखों तारों का ग्रुप होता है और इसमें धुएं और गैस के गुबार और बादल होते हैं। There are million of such galaxy that make the universe. और यूनिवर्स के अंदर बहुत सारी गैलेक्सीज हैं और कई सारी गैलेक्सीज मिलकर ही यूनिवर्स को बनाती हैं। It is difficult to imagine how big the universe is. Universe कितना बड़ा है इसका अंदाज़ा लगाना बहुत ही मुश्किल है, मगर फिर भी जो साइंटिस्ट हैं हमारे ट्राई कर रहे हैं कि इसकी साइज़ को कैसे नापा जाए। We are not certain about its size but we know that all of us, you and I, belong to this universe. इसको, इसकी साइज़ का पता लगाना तो बहुत ही मुश्किल है, मगर हम ये चीज़ जानते हैं कि आप, मैं और ये सब इसी यूनिवर्स का हिस्सा हैं। ओके फ्रेंड्स, ये है आप लोग, आप लोग कहाँ रहते हो? धरती में। धरती किसका पार्ट है? धरती पार्ट है सोलर सिस्टम का। सोलर सिस्टम किसका पार्ट है? सोलर सिस्टम पार्ट है मिल्की वे का। और मिल्की वे जैसी कई सारी और गैलेक्सीज हैं और जो मिलके क्या बनाती है? यूनिवर्स। अभी आपने इस छोटे से वीडियो लेक्चर में यही सीखा कि आप धरती का हिस्सा हो, धरती सोलर सिस्टम का हिस्सा है, सोलर सिस्टम मिल्की वे का हिस्सा है और मिल्की वे जो है वो यूनिवर्स का हिस्सा है। होपफुली आपको आज का सेशन पसंद आया होगा। अगर सेशन पसंद आया हो तो उसको लाइक।